अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहरुख। दोस्तों अक्सर हम लोग अपने फिंगरप्रिंट का इस्तेमाल करते हैं अपने फ़ोन को अनलॉक करने में, लेकिन और किस किस तरह से हम लोग इस fingerprint scanner का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों सबसे पहला इस्तेमाल तो यही है कि आप अपने फ़ोन को अनलॉक करें इससे, लेकिन दोस्तों इसी का एक दूसरा इस्तेमाल यही है कि अगर आपने अपने MIUI 8 में सेकंड स्पेस को ऑन कर रखा है तो आप सेकंड स्पेस पे जा सकते हैं अपने दूसरे उंगली से। जैसे आप देखेंगे यहाँ पे ये मेरा सेकंड स्पेस लोड हुआ, तो ये मेरी है सेकंड स्पेस जिस पे ज़्यादा कुछ ऐप्स नहीं है। अब फर्स्ट स्पेस पे जाने के लिए मुझे बस इस उंगली को टैप करना है और उसके बाद मैं आ जाऊंगा ये फर्स्ट स्पेस पे जिस पे ढेर सारे ऐप्स हैं, और सेकंड स्पेस पे जाने के लिए बस ये। तो अगर आपको जानना है कि ये कैसे करना है तो इसके लिए दोस्तों आपको देखना पड़ेगा मेरा वीडियो सेकंड स्पेस के ऊपर। अब दोस्तों जो दूसरी चीज़ है वो हम लोग क्या कर सकते हैं fingerprint scanner से। दोस्तों सीधी सी बात यही है कि हम लोग किसी भी ऐप लॉक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर दोस्तों हम लोग ऐप लॉक का इस्तेमाल करते हैं तो इस fingerprint scanner से हम लोग ऐप को खोल सकते हैं या फिर बंद कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे से काम करती है। दोस्तों तो तीसरी चीज़ यह है कि अगर आप कैमरा खोलते हैं तो आप fingerprint scanner से फ़ोटो ले सकते हैं, चाहे आप फ्रंट कैमरा के लिए चाहे आप बैक कैमरा के लिए। आप चाहे तो फ्रंट कैमरा या बैक कैमरा किसी से भी बस फिंगरप्रिंट पे टच करें और ये फ़ोटो ले लेगी। इसके लिए मैं आपको यहाँ पे ऑन कर देता हूँ फ्लैश और उसके बाद fingerprint scanner पे टैप करके दिखाता हूँ। ये जो फ्लैश करके जो है फ़ोटो खींच लेगी और ये काफ़ी फास्ट है दोस्तों और काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट है। तो दोस्तों आप कहेंगे मैं ये भी जानता हूँ, अब और कुछ बताओ fingerprint scanner से और क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए अब आपको एक अलग से ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, जाना पड़ेगा गूगल के प्ले स्टोर में। आपको लिखना होगा दोस्तों fingerprint quick action और उसके बाद आपको ये ऐप मिलेगी जिस ऐप का नाम है fingerprint quick action. अब ये fingerprint quick action क्या है दोस्तों, तो चलिए देखते हैं। इसे डाउनलोड करने के बाद अगर आप ओपन करेंगे तो ये पहले बार पूछेगी कि आप उसे देना चाहते हैं ये परमिशन, तो एक्सेप्ट कर लें और उसके बाद दोस्तों ये फिंगरप्रिंट एक्शन खुल जाएगी। ये पूछेगी कि एक्सेसिबिलिटी को ऑन करें, तो आप यहाँ से fingerprint quick action के एक्सेसिबिलिटी को ऑन कर दें और ओके कर दें और उसके बाद ये एक्सेसिबिलिटी ऑन हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहला सिंगल टैप ऑप्शन, दूसरा है दोस्तों फास्ट स्वाइप ऑप्शन और तीसरा है डबल टैप एक्शन। अब इन तीनों ऑप्शन को इनेबल आप कर सकते हैं। अगर आप सिंगल टैप ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको कुछ ऑप्शन मिलते हैं कि एक बार अगर मैं इसे टच करूं तो क्या होना चाहिए। तो जैसे मान लीजिए मैंने टैप कर दिया कि एक्सपैंड नोटिफिकेशन पैनल, तो अब दोस्तों बस नोटिफिकेशन पैनल को एक्सपैंड करने के लिए बस पीछे से मैं टैप करूंगा तो ये जो नोटिफिकेशन पैनल है ये खुल जाएगी आसानी से। तो ये काफ़ी आसान हो जाती है दोस्तों। अगर मुझे नोटिफिकेशन पैनल खोलना है तो बस इसे टैप करना है और जो नोटिफिकेशन पैनल है वो खुल जाती है। तो ये काफ़ी अच्छे से काम करती है दोस्तों सिंगल टैप एक्शन।
अब दोस्तों यहाँ पे मिलती है हमें फास्ट स्वाइप का एक्शन, जिससे हम लोग और भी चीज़ें सेट कर सकते हैं, कुछ भी सेट कर सकते हैं, चाहे वो स्लिप हो, go back, go home, recent, power menu, split screen, expandable notification panel, toggle notification panel, quick setting, screenshot या फिर लॉन्च ऐप और शॉर्टकट। ये हार्डवेयर से सपोर्टेड होना चाहिए। ये जो फास्ट स्वाइप अगर टैप ऑप्शन है दोस्तों, अगर मैं इस पर कुछ कर दूं तो ये दोस्तों जो है काम नहीं करेगी, हमेशा काम नहीं करेगी दोस्तों, क्योंकि ये जो है हमारा हार्डवेयर जो है ये सपोर्ट नहीं करती है। दोस्तों मैं बता दूं कि ये जो चीज़ है ये फास्ट स्वाइप ये हार्डवेयर सपोर्ट नहीं करती है Redmi Note 4 में। आप अपने Redmi Note 3 में चेक कर ले कि क्या उसकी फास्ट स्वाइप सपोर्ट करती है, और अगर आपके पास Redmi 3S है तो उसमें चेक कर ले कि क्या फास्ट स्वाइप सपोर्ट करती है। उसके बाद मिलता है दोस्तों डबल टैप ऐप्स एक्शन, और डबल टैप का यहाँ से इंटरवल बढ़ा दे 750 मिली सेकेंड पे, और उसके बाद डबल टैप एक्शन कुछ भी दे सकते हैं। जैसे डबल टैप पे दिखाए पावर मेनू, तो अगर मैं इसको डबल टैप करूंगा दोस्तों तो यहाँ पे आ जाएगी हमारी पावर मेनू। उसी तरह से दोस्तों अगर मैं डबल टैप पे करूँ शो रिसेंट ऐप्स, तो डबल टैप करूंगा दोस्तों तो यहाँ पे आ जाएगी रिसेंट ऐप्स। अब दोस्तों मैं बता दूं कि अगर ऐसा काम करना कभी बंद कर दे तो आपको एक बार फ़ोन को लॉक करना है और उसके बाद फिर फ़ोन को खोलना है और उसके बाद से फिर दो बार टैप करेंगे तो ये फिर ये काम करने लगेगी। उसी तरह से दोस्तों अब मैं करके देखता हूँ गो होम पे, और अब मैं डबल टैप पे टैप करूँगा दोस्तों तो ये चली जाएगी होम पे। ब्राउज़र में जाऊँ, करता हूँ डबल टैप होम पे, इसकी fingerprint scanner पे ये चली गई होम पे। तो इस तरह से दोस्तों हम लोग डबल टैप का इस्तेमाल कर सकते हैं और ये काफ़ी अच्छी फीचर है fingerprint quick action. तो दोस्तों अब मैंने आपको पांच तरीका बता दिया फिंगरप्रिंट पे काम करने का। पहला आप लॉक खोल सकते हैं, दूसरा आप सेकंड स्पेस पे जा सकते हैं, तीसरा आप ऐप लॉक कर सकते हैं, चौथा आप दोस्तों आप कर सकते हैं फिंगरप्रिंट से सेल्फी वगैरह लेने के लिए, फोटो खींचने के लिए, और पांचवा दोस्तों मिलता है fingerprint quick action. दोस्तों एक और चीज़ है, अगर आप गूगल प्ले स्टोर पर परचेज करते हैं ऐप्स को, तो आप चाहे तो जिन ऐप्स को परचेज करते हैं तो उनके लिए आपने बैंक अकाउंट जरूर ऐड किया होगा, तो आप इसमें सेटिंग कर सकते हैं कि जो परचेसिंग होगी वो भी आपकी फिंगरप्रिंट ऑथेंटिकेशन से होगी। तो आप यहाँ पे फिंगरप्रिंट ऑथेंटिकेशन ऐड कर दें, अपना पासवर्ड डाल दें और उसके बाद आपको जो भी जो भी इंसान खरीदना चाहेगा यहाँ पे उसे अपना फिंगरप्रिंट डालना पड़ेगा और फिंगरप्रिंट डालेंगे तभी जाके ये परचेज कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं हूं शाहरुख और मुझे आप लोग को बताना था फिंगरप्रिंट के बारे में कि हम लोग फिंगरप्रिंट से क्या क्या कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोस पर लाइक एंड कमेंट करें। Thank you.